Hello students, I welcome you once again on my YouTube channel Manoj Jangir classes. Interest on drawings की बात कर रहे हैं और INTEREST ON DRAWINGS का एक वीडियो पहले से अपलोड कर चुका हूं, कैसा लगा जरूर बताइएगा। उसके बाद ये दूसरा वीडियो मैं शूट कर रहा हूं जिसमें हम 6 मंथ्स और 9 मंथ्स प्लस हो सका तो प्रोडक्ट मेथड की भी बात करेंगे, अदरवाइज उसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा। यहां पर हम INTEREST ON DRAWINGS की बात कर रहे हैं। एवरेज पीरियड की कैलकुलेशन होती है, बता चुका हूं। 3 केसेस होते हैं। केस 1 चल रहा है, part A when drawings are withdrawn every month throughout the year, बता चुका हूं। When amount is withdrawn every quarter throughout the year, ये भी बता चुका हूं। सी केस की बात करेंगे जब सेम अमाउंट विड्रॉ किया जाता है लेकिन सिर्फ 6 महीने के लिए। बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है आप लोगों को, सेम एक चीज याद रखनी है, आंखें बंद करके एक चीज याद रख लीजिए आप, average period is equal to time left after first drawing plus time left after last drawing divided by 2। Average period की कैलकुलेशन जरूर कीजिए स्टूडेंट्स जब भी इस तरीके का कोई क्वेश्चन आता है। इसके बाद अगर मैं यहां पर बात करूं तो आपको मैंने दे दिया when equal amount is withdrawn on equal interval. So basically आप कहेंगे केस होगा when equal amount is withdrawn every month for 6 months। 6 महीने के लिए अगर अमाउंट विड्रॉ किया जाता है क्या करेंगे, वही एवरेज पीरियड की कैलकुलेशन ऑलरेडी यहां पे बता दी है मैंने, पढ़ लीजिए। एग्जाम्पल ले लिया है राम, 2000 रुपए पर मंथ ड्रॉइंग्स है, उसकी rate of interest 10% per annum. ये पर एनम लगाना भूल जाता हूं मैं, I don't know why, per annum. तो rate of IOD 10% per annum होगा। यहां पर सबसे पहले बात करते हैं 6 महीने की ड्रॉइंग्स है, इक्वल अमाउंट है, इक्वल इंटरवल है, 3 केसेस हैं, बिगिनिंग, मिडिल एंड। क्या करेंगे, सबसे पहला केस ले लेते हैं। पहला केस है इन the beginning. Beginning की बात करते हैं तो भाई बिगिनिंग के लिए सिर्फ यहां पर बिगिनिंग लिख रहा हूं मैं, तो बिगिनिंग के लिए क्या करते हैं भाई, सबसे पहले एवरेज पीरियड कैलकुलेट करते हैं। भाई एवरेज पीरियड कैसे कैलकुलेट करेंगे, कैलकुलेट करने के लिए हमारे पास है time left after first drawing plus time left after last drawing divided by 2। क्या करेंगे, 6 महीने हैं, अब 6 महीने कोई से भी 6 महीने ले लीजिए आप, हमें मतलब नहीं है उस चीज से, लेकिन बिगिनिंग में है। बिगिनिंग में अगर पहली ड्राइंग पहले महीने की पहली तारीख को निकाली तो 6 महीने का जो है पीरियड बच गया, उसके ऊपर इंटरेस्ट लगेगा। Time left after last drawing, तो उस 6 महीने का आखिरी महीना था उसमें आपने ड्राइंग्स विड्रॉ की तो एक महीने के लिए आएगा। आप सॉल्व करेंगे 3.5 मंथ्स आपके पास आ जाएंगे और ये आपका एवरेज पीरियड होगा। एवरेज पीरियड के बिना कैलकुलेशन नहीं होगी। क्या करना है, ड्राइंग्स निकालने, आईओडी निकालना है। आईओडी निकालने के लिए फॉर्मूला मैं आपको यहां पर बेसिकली लिख देता हूं। आईओडी एक बार के लिए टोटल ड्राइंग्स, टोटल ले लीजिए, टोटल ड्राइंग्स आप ले लीजिए, टोटल ड्राइंग्स ले चुके हैं, इनटू कर दीजिए रेट से, इनटू कर दीजिए टाइम से, जो भी आपका आया है टाइम, और इस तरीके से आपका फॉर्मूला आपको मिल गया। I hope ये तो आप पहले वीडियो में बता चुका हूं तो जानते होंगे, इसको समझते होंगे। आईओडी निकाल लीजिए, यहां पर क्या होगा, 2000 रुपए पर मंथ है, ड्राइंग्स हैं तो 6 से इंटू कर दीजिए। एनुअल ड्राइंग निकालना जरूरी है, टोटल ड्राइंग्स निकालना जरूरी है स्टूडेंट्स, कैलकुलेशन मत भूल जाइएगा। काफी बच्चे जो है वही सेम अमाउंट ले लेते हैं और बाद में याद आता है ओ शिट, वो जो गलती थी वो तो हमने कर दी, टाइम पीरियड को तो दिया ही नहीं, टाइम पीरियड हमने जो है कंसिडर ही नहीं किया है, या फिर ड्राइंग्स हमने टोटल उठा के ले लिए हैं। तो एवरेज पीरियड जरूर देखिए, टोटल ड्राइंग्स जरूर देखिए, टोटल ड्राइंग्स कितने हैं, ये वाला अमाउंट। ओके जी, यहां पर अमाउंट आप कैलकुलेट करेंगे, ये अमाउंट आ जाएगा आपका 350। कैलकुलेट कर लीजिए, आपको पता लग जाएगा। केस बी की अगर हम बात करें, केस बी में क्या कर रहे हैं, केस बी या सेकंड इन the middle, 6 महीने रेगुलर इंटरवल पे निकाल रहे हैं ड्राइंग्स, लेकिन मिडल में है, मिडल में यानी कि 1 2 3 4 5 6, इसके मिडल में, पहले महीने के मिडल में, यानी कि 15 जनवरी ले लीजिए या अकाउंटिंग ईयर के अकॉर्डिंग कोई और डेट ले लीजिए। 6 महीने बाद, मतलब 1 से 6 महीने लेंगे, जून होगा, जून 15 जून, मिडिल में देखिए 15 जनवरी निकाली, 6 महीने है, आधा महीना जा चुका है, तो एवरेज पीरियड की कैलकुलेशन के लिए केस बी है पहले वो तो लिख लो भाई। मिडिल यहां पर आ गया है, मिडिल आ गया है, एवरेज पीरियड की कैलकुलेशन करनी है, चलिए कर लेते हैं। So time left after first drawing, 15 तारीख को निकाला है, पहले महीने की 15 तारीख, 15 दिन जा चुके हैं, यानी कि आधा महीना जा चुका है, 6 में से आधा महीना गया 5.5, और 6 महीने में से जो लास्ट ड्राइंग हुई है, time left after last drawing, तो वो हुई है लास्ट यानी आखिरी महीने के 15 दिन बाद, तो 15 दिन पहले, सॉरी आखिरी महीने के 15 दिन बचे हुए हैं, तो 0.5 आधा महीना बच गया, डिवाइडेड बाय 2, 6/2 यानी कि 3 मंथ्स एवरेज पीरियड आ जाएगा। कैलकुलेशन कर लीजिए आईओडी की, आईओडी की कैलकुलेशन करेंगे, टोटल ड्राइंग 12,000 कैसे आई, 2000 इंटू 6 टोटल 12, फिर इंटू कर दीजिए, रेट दे रखी है 10%, इंटू कर दीजिए, टाइम पीरियड दिया हुआ है 3 मंथ्स, 3 यानी मंथ्स है, डिवाइडेड बाय 12 कर लीजिए, आंसर आपका आ जाएगा 300। जब आप सॉल्व करेंगे 300। इस तरीके से आप इस सिचुएशन में, इस केस में कैलकुलेशन कर सकते हैं। बात कर लेते हैं तीसरे केस की, जब आप बात कर रहे हैं at the end, at the end. चलिए भाई, अगर एंड में आपने जो है ड्राइंग्स की हैं उस केस में क्या होगा, एंड की बात करते हैं। यहां पर सबसे पहले कैलकुलेट करते हैं एवरेज पीरियड। फॉर्मूला ऊपर लिखा हुआ है स्टूडेंट्स, देख लीजिए क्या लिखा हुआ है, लिखा है time left after first drawing, end में है, पहले महीने के एंड में 5 महीने बच गए, 6 महीने का पीरियड है क्योंकि यहां पर। उसके बाद बात करते हैं आखिरी महीने के एंड में, एंड में निकाला है तो 0 आ जाएगा, कोई भी इंटरेस्ट चार्ज नहीं होगा। 2.5 मंथ्स यहां आ गए हैं। आईओडी की कैलकुलेशन के लिए आप क्या करेंगे, फॉर्मूला लगा देंगे। ये रहा फॉर्मूला, देख लीजिए क्या लिखा हुआ है, टोटल ड्राइंग्स 12,000, 2000 इंटू 6, 6 महीने के लिए है। उसके बाद कर दीजिए रेट 10% है, इंटू कर दीजिए कितना, 2.5 मंथ्स है, तो डिवाइडेड बाय 12 कर दीजिए, आंसर आ जाएगा 250। इसी तरीके से क्वेश्चंस करते रहिए और पता लगेगा कि किस तरीके से ये सारी चीजें होती हैं।
सो स्टूडेंट्स, यहाँ पर हम जो है 9 मंथ्स की बात कर रहे थे। अगर यहाँ पर फिर से 3 केसेस आते हैं, अगर 9 महीने तक बिगिनिंग का केस है, बिगिनिंग में हम विड्रॉ करते जा रहे हैं 9 महीने में, मिडिल में अगर विड्रॉ किया है, एंड में विड्रॉ किया है, तो केस 1, केस 2, केस 3 ऑलरेडी रिटर्न है। हम बात करेंगे सबसे पहले एवरेज पीरियड की। 9 महीने तक अगर आप अमाउंट विड्रॉ कर रहे हैं तो एवरेज पीरियड कैलकुलेट करेंगे। कैसे कैलकुलेट करेंगे स्टूडेंट्स? 9 महीने हैं, 9 महीने के बिगिनिंग में अगर आपने निकाला, पहला केस एक्सप्लेन कर रहा हूं, बिगिनिंग में अगर आपने ड्रॉइंग्स विड्रॉ की तो पूरा 9 मंथ्स के लिए लगेगा इंटरेस्ट। और उसके बाद मैं बात करूं 9 मंथ जो होगा, 9th month के भी बिगिनिंग में आप निकालेंगे तो टाइम लेफ्ट कितना रहेगा, 1 मंथ डिवाइडेड बाय 2, ये आ जाएगा 5 मंथ। स्टूडेंट्स, मैंने फॉर्मूला लगाया है एवरेज पीरियड का। एवरेज पीरियड आपने I hope आप समझ गए होंगे कैसे कैलकुलेट किया जाता है। 9 महीने तक अगर आपका 1 से लेके 9 मंथ्स हैं, पहले महीने आपने निकाली ड्राइंग तो 9 के 9 मंथ्स लगेगा इंटरेस्ट, और लास्ट वाली जो 9th month में निकालेंगे आप, बिगिनिंग में जो ड्राइंग्स विड्रॉ करेंगे उस पर 1 महीने का लगेगा, तो 9 + 10 डिवाइडेड बाय 2, 5 मंथ्स आ गए हैं। आईओडी आप कैलकुलेट कर लीजिए, टोटल ड्राइंग्स कितनी है, अमाउंट मैंने थोड़ा सा यहाँ पर चेंज कर दिया है, ये आ गया है 1000, तो 9 महीने का अमाउंट होगा टोटल ड्राइंग 9000, अमाउंट 10% रेट है, और उसके बाद में 5 महीने तक निकालना है तो कैसे आएगा कैलकुलेट करके, और फिर बताते हैं आपको कि ये अमाउंट जो है वो बेसिकली कितना रहेगा। यहां पर आप कैलकुलेट करेंगे तो ऑलमोस्ट ये अमाउंट आपके पास आ जाएगा। सो स्टूडेंट्स, कैलकुलेटेड अमाउंट आपके सामने है, यहां पर इसको सॉल्व किया, 900 आ गया है, 900 इंटू 5 डिवाइड बाय 12, 900 को डिवाइड कर दिया 12 से 75 इंटू 5, 375 आपके सामने आंसर आ गया है। अब बात करते हैं अगर 9 महीने तक आप रेगुलरली ड्राइंग्स करते हैं मिडिल ऑफ the month में, मिडिल ऑफ the month में क्या होगा, एवरेज पीरियड कैलकुलेट कीजिए सबसे पहले। सो पहले महीने के मिडिल में आपने विड्रॉ किया है तो 8.5 महीने बच गए, 8.5, और आखिरी महीने के मिडिल में आपने विड्रॉ किया तो आधा महीना बच गया। आप इसको ऐड करके कर दीजिए डिवाइडेड बाय 2, यानी कि 9 से डिवाइड कर दीजिए, 9 को डिवाइड कर दीजिए 2 से, और ये आ जाएगा 4.5 मंथ्स। आईओडी की कैलकुलेशन जब आप करेंगे तो आईओडी की कैलकुलेशन कैसे होगी, ध्यान दीजिए। आईओडी is equal to वही 9000 रुपए 1000 के हिसाब से 10% जो है इंटरेस्ट है इंटू 4.5 डिवाइड बाय 12। यहां पर आप सॉल्व करेंगे, देखेंगे फिर से आ जाएगा, इस पोर्शन को सॉल्व करेंगे आपका आ जाएगा 900 इंटू कर दीजिए, सॉरी 12 के साथ लेके यहां पर इसको 12 से डिवाइड भी कर दिया गया है, और 12 से डिवाइड नहीं किया है यहां पर, बेसिकली ये आ जाएगा। इसके बाद 75 को इंटू कर दीजिए आप 4.5 से, 4.5 से इंटू करेंगे तो 327 पॉइंट समथिंग कुछ जो है आपकी, सॉरी 337.5 के हिसाब से आंसर आ जाएगा। मैं पहले से कैलकुलेट करके मैंने रखा हुआ था ये। यहां पे मैं बात कर रहा हूं अगर एंड में 9 महीने तक अगर रेगुलरली आप सेम अमाउंट विड्रॉ करते हैं और वो भी उस महीने के आखिर में एंड में एवरेज पीरियड कैसे कैलकुलेट करेंगे स्टूडेंट्स, तो पहले महीने के आखिर में यानी कि पहला महीना जा चुका है तो 9 में से 1 गया 8, और 9th month के एंड में तो एंड में तो कुछ भी टाइम पीरियड नहीं बचा तो 0 आ जाएगा। यहां पर करेंगे तो ये आ जाएगा 4 मंथ्स, और 4 मंथ्स के हिसाब से आईओडी की कैलकुलेशन करेंगे तो आएगा ऑलमोस्ट आपका ये आ जाएगा 9000। आईओडी निकालने के लिए फॉर्मूला ये लिखा हुआ है ऑलरेडी, 10 डिवाइड बाय 100 इंटू 4/12 कर लेंगे हम, और ऑलमोस्ट ये जो है इस पूरे को सॉल्व करेंगे, सेम ऊपर वाले की तरह 900 आ जाएगा। 900 इंटू 4/12 करेंगे ये आ जाएगा आपका 75 इंटू 4, और जब इसको सॉल्व करेंगे it's very simple student, this will be 300, तो 300 रुपए आपको मिल जाएंगे। ये रही 9 महीने और 6 महीने वाली कैलकुलेशन पार्ट 2 में। आपको वीडियो कैसा लगा हमें जरूर बताइएगा। आपका एक लाइक और एक कमेंट कितना मोटिवेट करता है हमें, I can't tell you, I can't express that particular thing in words. So अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, हमारी मेहनत थोड़ी सी भी अच्छी लगी, लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए, सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन पे प्रेस करने के बाद ऑल पे प्रेस कर दीजिए, सो that इसी तरीके के जितने भी लेटेस्ट वीडियोस मैं आप लोगों के लिए पोस्ट करूंगा उसकी सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचेगी। चाहें तो आप हमें सोशल मीडिया पे भी फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक, इंस्टाग्राम पर हमारा MANOJ JANGIR CLASSES के नाम से ही अकाउंट है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। कुछ तरीके के क्वेश्चंस भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे आपको। तो स्टूडेंट्स इसी तरीके से सपोर्ट करते रहिए, प्यार बनाए रखिए, and till then keep studying, keep learning and keep watching Manoj Jangir classes.